नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
पूर्व nagpur क्षेत्र के डिप्टी सिग्नल स्लम क्षेत्र के 6 से 14 वर्ष आयु वर्ग के तकरीबन 130 बच्चों ने मेट्रो ट्रेन में सफर का आनंद लिया। Nagpur group of friends association के अध्यक्ष आकाश काटोले के मार्गदर्शन में संस्था की प्रोजेक्ट डायरेक्टर यशस्वी कटकमवार एवं शिल्पा तलरेजा के नेतृत्व में नन्हे बच्चों की टीम ने पहली बार मेट्रो स्टेशन का नज़ारा देखा। बच्चों की देखभाल और सुरक्षा के लिए संस्था के करीब 20 सदस्य भी मौजूद थे। बर्डी से लोकमान्य नगर तक यात्रा के दौरान मेट्रो पटरी के दोनों ओर शहर की गगनचुंबी इमारतें और अंबाझरी तालाब की सुंदरता को देख नन्हे बच्चे खुशी से झूम उठे। यात्रा से पहले सभी बच्चों को सीढ़ी, एक्सीलेटर, लिफ्ट, टिकट घर के बारे में जानकारी दी गई। सफर के दौरान महामेट्रो के अधिकारी और कर्मियों ने माझी मेट्रो की कार्यप्रणाली से बच्चों को अवगत कराया। शीघ्र ही सेंट्रल एवेन्यू मेट्रो मार्ग पर मेट्रो शुरू होने की जानकारी मिलते ही मिडिल स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों ने स्कूल जाने आने के लिए मेट्रो की सवारी ही करने का उल्लेख किया। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने बुधवार को नागनदी पुनर्जीवन परियोजना के संबंध में केंद्रीय जलशक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के साथ अपने निवास स्थान पर मुलाकात की। दोनों मंत्रियों ने संशोधित विस्तृत परियोजना रिपोर्ट तैयार करते हुए परियोजना के लिए तत्काल एक सलाहकार नियुक्त करने का फैसला किया। नागनदी पुनर्जीवन के अलावा भी अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा हुई। इस बैठक में जलशक्ति मंत्रालय के सचिव पंकज कुमार, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी और अन्य वरिष्ठ अधिकारीगण उपस्थित थे। श्री पार्श्व प्रभु दिगंबर सैतवाल जैन मंदिर शहीद चौक इतवारी में परम पूज्य ध्यान दिवाकर मुनि प्रवर जयकीर्ति गुरुदेव के सानिध्य में प्रतिष्ठाचार्य ब्रह्मचारी पल्लवी दीदी के मार्गदर्शन में आज गुरुवार सभी जिन बिंबों का अभिषेक होगा, जिसमें जल, केला, इक्षुरस, घृत, दुग्ध, सर्वोषधि, अभिषेक, मंगल आरती, चतुर्थ कलश, चंदन लेपन, पुष्पवृष्टि, पूर्ण कलश, अर्चना फल, शांति धारा, पूर्ण अर्घ्य के साथ फूलमाल एवं महाआरती का आयोजन किया गया है। गुरुदेव की आहारचर्या के बाद अतिशयकारी छियानवे क्षेत्रपाल विधान का आयोजन किया गया है, जिसमें 100 धर्म इंद्र इंद्राणी और 10 इंद्र इंद्राणी द्वारा विधान किया जाएगा। इसके पश्चात परम पूज्य मुनिश्री जयकीर्ति गुरुदेव का मंगल प्रवचन रहेगा। इस सभी धार्मिक अनुष्ठान में समाज से संस्था के अध्यक्ष दिलीप शिवनकर, महामंत्री दिलीप राखे के साथ सभी कार्यकारिणी सदस्यों और श्रद्धालुओं से उपस्थित रहने की अपील की है। सभी से गुरुदेव की भव्य अगवानी हेतु उपस्थिति के लिए संस्थान की ओर से निवेदन किया गया। पेपर ट्रेडर्स एसोसिएशन nagpur की वार्षिक आम बैठक में असीम एम बोर्डिया को सर्वसम्मति से वर्ष 2022।
के लिए Federation of Paper Traders Association of India FPTA के नामनिर्देशित अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। पेपर ट्रेडर्स एसोसिएशन की ओर से एफपीटीए वार्षिक सम्मेलन अगस्त सितंबर में nagpur में आयोजित किया जाएगा, जिसमें नामनिर्देशित अध्यक्ष आसिम बोरडिया नए एफपीटीए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। सम्मेलन में एफपीटीए के 600 प्रतिनिधि, आजीवन सदस्य, आमंत्रित गणमान्य व्यक्ति और उद्योग के गणमान्य व्यक्ति भाग लेंगे। असीम बोरडिया ने vidarbha, खानदेश और मराठवाड़ा में संगठन के काम के विस्तार की जिम्मेदारी स्वीकार की है। असीम बोरडिया ने सभी सदस्यों, पेपर ट्रेडर्स एसोसिएशन nagpur और एफपीटीए के पूर्व अध्यक्ष को उनकी नियुक्ति के लिए धन्यवाद दिया। असीम बोरडिया के साथ वर्तमान अध्यक्ष आशीष खंडेलवाल, सचिव हर्षित भंसाली और नवनियुक्त बोर्ड ने सभी व्यापारिक समुदाय और कागज उद्योग से अगस्त सितंबर 2022 में होने वाले एफपीटीए एजीएम सम्मेलन के आयोजन में सहयोग करने की अपील की है। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने स्त्री विमर्श की भारतीय संकल्पना विषय पर आयोजित राष्ट्रीय वेबिनार की अध्यक्षता करते हुए कहा कि संपूर्ण भारतीय वांग्मय स्त्री को प्रथम शिक्षक के रूप में स्थापित करता है। भारतीय संकल्पना की दृष्टि से स्त्री को अधिष्ठात्री के रूप में स्थान दिया गया है। विश्वविद्यालय के स्त्री अध्ययन विभाग की ओर से आयोजित राष्ट्रीय वेबिनार में सारस्वत वक्ता के रूप में महाराज गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर के पूर्व कुलपति प्रोफेसर चंद्रकला पाड़िया और बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समाज विज्ञान विश्वविद्यालय महू की पूर्व कुलपति प्रोफेसर आशा शुक्ला ने संबोधित किया। अपने अध्यक्षीय उद्बोधन में कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि स्त्री विमर्श की भारतीय संकल्पना केवल बौद्धिक ही नहीं अपितु सांस्कृतिक भी है। भारतीय परिदृश्य परिवार केंद्रित है। यहाँ सामंजस्य की स्थापना की प्रणाली है। भारतीय समाज सहज व स्वाभाविक होने के कारण स्त्री को भी सहज अधिकार प्राप्त होते हैं। उन्होंने कहा कि स्त्री को आज़ादी के बाद एक सहज सामाजिक व्यक्ति के रूप में जो स्थिति प्राप्त होनी चाहिए थी वह नहीं हुई। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे अपने समर्पित रेल कर्मियों के सम्मिलित प्रयासों से कोरोना काल की चुनौतियों का डटकर सामना करते हुए अपने सर्वाधिक लदान करने वाले जोन में से एक होने के खिताब एवं परंपरा को बरकरार रखने की ओर अग्रसर है। कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के दौर में भी अपनी ठोस इरादों की बदौलत दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे ने वर्तमान वित्तीय वर्ष 2021-22 के 1 अप्रैल 2021 से 21 फरवरी 2022 तक वर्तमान वित्तीय वर्ष की समाप्ति के 38 दिन पहले ही एक सौ छियासी दशमलव पाँच दो मिलियन टन माल लदान कर पिछले सभी वित्तीय वर्षों में किए गए कुल लदान के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। इस अवधि में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा लोड किए गए वस्तुओं में कोयला, क्लीकर, लोह अयस्क, सीमेंट, स्टील, रासायनिक खाद, खनिज तेल एवं स्टील कारखाने के लिए कच्चे माल आदि वस्तुओं का समावेश है। कोरोना काल के दौरान दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा माल लदान के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन को देखते हुए उम्मीद की जा रही है कि वर्तमान वित्तीय वर्ष में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा माल लदान में नए कीर्तिमान को जल्द ही हासिल कर लिया जाएगा।
प्रधानमंत्री आवास योजना तरोड़ी में संत गजानन महाराज प्रगट दिन के अवसर पर दंत स्वास्थ्य शिविर, टीकाकरण अभियान, पालकी समारोह और महाप्रसाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में हजारों की तादाद में श्रद्धालु सहभागी हुए थे। इस अवसर पर पूर्व नगर सेवक भास्कर पराते ने दंत स्वास्थ्य अधिकारी का कोरोना योद्धा के रूप में सम्मान पत्र देकर सत्कार किया। इस अवसर पर सर्व मानव सेवा संघ के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा, यश पांडे, भाजयुमो उपाध्यक्ष संजय बेलसरे, प्रीतम बोकड़े, रजत पराते, राहुल केदार, रविंद्र तायड़े, विनोद बेलेकर, प्रशांत बोरकर, पंकज मून, परास पागड़े, शैलेश देशमुख, अमित मरगड़े, प्रदीप वासनिक, नितिन बिचावे, शरद समरीत, कैलाश पराये, कृकेश काले, ओम प्रकाश भांडारकर, शुभम जयसिंहपुरे, नितिन बंड, सोनू गोस्वामी, प्रणय वाकचौरे, सचिन लांडे, जगदीश दमनी, अन्य पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। जरीपटका को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए तथा विकास कार्यों की गति देने वाले nagpur महानगर पालिका के पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा की निधि से सिंधुनगर टी पॉइंट पर सौंदर्यीकरण कार्यों का भूमि पूजन हुआ। इस भूमि पूजन कार्यक्रम में वीरेंद्र कुकरेजा ने अपने संबोधन में आने वाली महानगर पालिका चुनाव के मद्देनजर आह्वान किया कि विरोधी पार्टी ने सिंधी समाज को प्रभाग रचना में बांटने का काम किया है, मगर हमने भी ठान ली है कि जनता इनको जरूर जवाब देंगी और हर जगह सिर्फ कमल ही खिलेगा। इस कार्यक्रम में पूर्व विधायक डॉक्टर मिलिंद माने, उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, मंगलवारी जोन अध्यक्षा प्रमीला मथरानी, नगर सेविका सुषमा चौधरी, भाजपा नेता दौलत कुंगवानी, वार्ड अध्यक्ष मनीष दासवानी, जगदीश वंजानी, घुटकी पंचायत के अध्यक्ष वलीराम सहजरामानी, प्रकाश केवलरामानी, मनोहर सहजरामानी, जय सहजरामानी, श्रीचंद चावला, प्रोफेसर विजय केवलरामानी, प्रताप हिरानी, पीटी दारा, ईश्वरी डेम्बला, शंकर कारेमोरे, अरविंद ठोकर, संजय हेमराजानी, राजेश भट्ट, चिराग गोधानी, सीमा मेश्राम, पूजा मोरियानी, प्रदीप कुंगवानी, प्रदीप बालानी, अमर मयानी, ओम सेवानी, सुरेश टहलियानी, विजय तांबे, राजेश धनवानी, मुकेश साधवानी, महेश कुकरेजा, मनोहर रामचंदानी आदि उपस्थित थे। जिले में कोरोना की लहर अंतिम सांस लेने के दौर में अब एक्टिव केसेस की संख्या भी तीन अंकों में सिमट गई है। बुधवार को जिले में दो सौ सड़सठ कोरोना मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है। इसके साथ ही एक दिन में सात हजार सैंतीस सैंपलों की जांच में अड़सठ लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अब शहर में मात्र आठ सौ अट्ठाईस एक्टिव केसेस ही शेष है। जिले में एक दिन में अड़सठ नए पॉजिटिव मरीजों में nagpur शहर के बत्तीस पॉजिटिव का समावेश है, जबकि nagpur ग्रामीण के तीस तथा जिले से बाहर के छह पॉजिटिव इसमें शामिल है। भले ही शहर में कोरोना के नए मरीज मिल रहे हैं, किंतु मरीजों की रिकवरी की रफ्तार भी जिले में संतोषजनक है। पिछले चौबीस घंटे में nagpur जिले में दो सौ सड़सठ मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है, जिनमें nagpur शहर के एक सौ नब्बे मरीज, nagpur ग्रामीण के सतहत्तर मरीजों का समावेश है। जिले में मौजूद आठ सौ अट्ठाईस एक्टिव केसेस में nagpur शहर के पाँच सौ तीन केसेस व nagpur ग्रामीण के तीन सौ पाँच केसेस का समावेश है।
एनटीपीसी के बाद महानिर्मिती दूसरी सबसे बड़ी सरकारी बिजली कंपनी है। महानिर्मिती की स्थापित क्षमता बारह मेगावाट है और बिजली उत्पादन क्षेत्र में बिजली थर्मल, पानी, पवन और सौर ऊर्जा से उत्पन्न होती है। सामाजिक जिम्मेदारी की भावना से महानिर्मिती maharashtra राज्य के उपभोक्ताओं के लिए प्रतिस्पर्धी दरों पर बिजली उत्पन्न करती है। कोरोना आपदा के दौरान विपरीत परिस्थितियों में भी लगातार बिजली उत्पादन कर राज्य की बिजली की जरूरतों को पूरा करने में महानिर्मिती की अहम भूमिका रही है। आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर आज़ादी का अमृत महोत्सव की अवधारणा को साकार करने के लिए महानिर्मिती द्वारा केंद्र और राज्य सरकारों के निर्देशों के अनुसार विभिन्न पहलुओं को लागू किया जा रहा है। इसके तहत महानिर्मिती की ओर से विभिन्न खुली राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं की घोषणा की जा रही है। इसमें कई प्रकार की प्रतियोगिताएं आयोजित की गई है। राज्य स्तरीय चित्रकला प्रतियोगिता में पर्यावरण संरक्षण, अपरंपरागत ऊर्जा विषय पर स्पर्धा होगी। इसके अलावा भी कई विषयों पर प्रतियोगिताएं होंगी, जिसकी विस्तृत जानकारी कंपनी की वेबसाइट पर उपलब्ध है।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।